नमस्कार दोस्तों एक बाफिर से आप सभी का स्वागत है DS4 News में वैसे तो लगतार अब खबर ही आ रही है कि उत्तबदेश चुनाव को लेकर के BJP के अंदर घामासान मचा हुआ है पिछले कई दिनों से बैठ के चल रही है मन्तन किया जा रहा है कि आने वाला सन 2022 का जो विधान सवाचुनाव है उसमें प्रक्रिया किस तरीके से किया जाएगा क्या रणनीती जो है अपना ही जाएगी लेकिन इसी के बीच खबरे जो हैं लगातार हम सभी के सामने आ रही है बता ये दा रहा है कि अब BJP के साथ साथ आरेसेस की भी मिटिंगें बैठनी सुरू हो गई है आरेसेस ने बड़ा फैसला लिया है आरेसेस के तरब से सफाई दिया गया है कि प्रधान मंतरी मोधी का जो चहरा है अब वो धुमिल हो रहा है तो माइन ये रखता है कि आने वाले उत्तर प्रधान मंतरी मोधी का जो चहरा है अब वो धुमिल हो रहा है और इसकी वज़ा हमने पिछले चुनाओं में भी देखा क्योंकि बंगाल में जब चुना हुआ तो एक फायर ब्रांड देखने के मिले मोधी हमारे देश के प्रधान मंतरी जी जो की वहाँ पर चुनाओं प्रसार करने जाते हैं और साथी साथ में जो है उसका नतीजा जो है एक हम सभी के सामने भी आता है कि उसका नतीजा क्या देखने को मिलता है लेकिन RSS का एक बड़ा फैसला सामने आया है कि उत्तर प्रदेश में आने वाले समय में योगी आदितनात के चेहरे पे ही चुनाओ लड़ाया जाएगा और योगी के साथ-साथ उनके मंत्री ही सिर्फ चुनाओ परसार करेंगे और ऐसा माना जा रहा है कि आने वाले विधान सवाद चुनाओ में जहेशन 2022 में पांस राज्यों में चुनाओ होने हैं प्रदान मंत्री मोदी का चेहरा का यूज नहीं किया जाएगा ऐसा RSS का मानना है हाला कि अभी बीजेपी पार्टी ने इस पर कोई नीड़े नहीं लिया है लेकिन RSS ने अपने तरीके से पुरे पक्ष रख दिया है और ये नतीजे बिल्कुल साफ कर दिया है कि प्रदान मंत्री मोदी के चवी है वो खराब नहीं कि जाएगी क्योंकि बार बार प्रदान सकता है इसलिए जो है अब आने वाले चुनाओं में प्रदान मंत्री मोदी का जो चहरा है अब वो सामिल नहीं किया जाएगा इसलिए RSS ने एक बड़ा फैसला लिया है इसी भी जो है दूसरी खबर पर हम बाचित कर रहे थे कि BJP जो है दूसरी रणीती क्या अपनाने वा आएंगे उससे दोगुनी सीटे ले करके आएंगे लेकिन ये दावा जो है विफल रहा दिखता वन्नजर आया और इसके पीछे की जो वज़ा है खुद इनके मीटिंगों में ही मीटिंग से ही ये निकल कर आया कि जो मुस्लिम जो धुरुवी करण जो किया गया है वोटरो को मिला लेकिन हाँ टीमसी पार्टी को जो एक बड़ा रूप में जो है एक फाइदा सफलता मिलता हुआ नजर आया और इसी बीच जो है अब बिजेपी की तरफ से भारजंदा पार्टी के तरफ से निर्ने लिया जा रहा है कि आने वाले विधान सबाद चुनाओं में जो आकि जो है ऐसी एक मैसी जा सके कि भारजंदा पार्टी जो है वो मुस्लिमों से जो है कटरता नहीं करती है उससे जो है नफरत नहीं करती है और ये भी इसलिए माना जा रहा है प्रधान मंतरी मोदी को इसलिए भी नहीं उतारा जा रहा है कि अगर प्रधान मंतरी मोदी ज या फिर Congres Party पे जो है इसका काफी ज़्ञादा असर देखने को मिल सकता है उनको ज़्यादा benefit मिल सकता है नकि भार्थी जंता party को इसलिए अने वाले चुनाओ में सबसे ज़्यादा voter जो है कि आप लोगों तक नहीं पहुचाए गई हो लेकिन अंदुरुनी कला जो इसी बात को ले करके चल रहा था जो अब ये सामने आया है एक चीज और हम आपको बता देए कि पिछले दिनों में ही जो है देखने को कहीं है मिला कि उत्तर प्रदेश के वेब पोटल से यानि कि जो भारती जन्ता पार्टी यूपी का जो टूटर हैंडल उससे प्रदान मंत्री मोधी का जो चैरा है छुपाया गया हटाया गया इसके वज़ब यही माना जा रहा है कि प्रदान मंत्री मोधी का जो चैरा है अब कहीं भी नहीं लगाया जाएगा विधान सभा चुनाओं में चाहे भले ही किसी विराज्य का चुनाव क्यों न हो इसलिए प्रधान मंत्री मोधी का चेरा अटाया गया और उसके वज़ा भारती जन्ता पार्टी ने योग्या दितनायत के नेटुते में चुनाव लड़ने के लिए जो साब साब संकेत दिया है तो देख सकते हैं यह है अभी के सबसे वड़ी खबर जो आप तक हमने सोचा है कि क्यों न पहुंचाई जाए फिल्हाल के लेत रहे ही जूड़रेगा हमारे साथ देखते लिए सो न्यूज धन्यवाद